नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी फीमेल हथेली, आप महिला जातिका हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। यहाँ पे देखेंगे तो आपकी जो मस्तिष्क की रेखा है यहाँ पे इस प्रकार से दिखाई दे रही है और जो ये शनि पर्वत है इसके बीच में ये जो है थोड़ा सा टूट रही है। ये इंगित कर रही है ये रेखा कि आपको अपने जीवन काल में कभी भी साझेदारी में मनी पार्टनरशिप में काम नहीं करना है। कहीं ना कहीं आपको साझेदारी से तनाव होगा, धन का नुकसान होगा। और दूसरा, आप अपने जीवन काल में कर्ज के लेन देन से भी बचे, बच के चलना होगा तो ठीक यहाँ पे दिखाई दे रहा है। वैसे जब ये मस्तिष्क की रेखा शनि पर्वत के नीचे थोड़ी सी ये टूटी हुई होती है तो कुछ लोगों के जीवन में 24 साल की उम्र के आसपास वाहन दुर्घटना होने की संभावना ज़्यादा रहती है या कोई शारीरिक कष्ट होगा, ये चीज़ इंगित करती है। ठीक है ना? तो वो समय तो आप कहीं ना कहीं आपका निकल गया है, लेकिन फिर भी जीवन में जो मैंने चीज़ें कही हैं उनसे आपको बच के चलना है। एक और चीज़ आपके हथेली में है, अगर आपकी ये रेखा पूरी स्पष्ट होती और जिस तरह से ये रेखा है आपकी, वैसे ये सपोर्ट तो करेगी, ज़बरदस्त रूप में करेगी आने वाले समय में बहुत अच्छा। मैं इसका उपाय भी दे दूंगा। आपने बहुत अच्छे सवाल भी किए हैं, उनको भी पूछो, देखूंगा, देखिएगा। ये होती है दोहरी मस्तिष्क रेखा और ये बहुत कम हथेलियों में देखने को मिलती है। ऐसे में कहा जाता है कि ये जातिका बहुत भाग्यशाली होती है। चाहे इन लोगों ने कितनी भी गरीब परिवार में जन्म लिया हो तो भी ये लोग अपनी योग्यता के कारण अपने जीवन को बहुत बड़े मुकाम तक ले जाते हैं, बड़े स्तर तक लेके जाते हैं। बौद्धिक स्तर ऐसे लोगों का बहुत अच्छा रहता है और जीवन में सभी प्रकार के भौतिक सुख ये इन लोगों को प्राप्त होते हैं। चाहे ये लोग नौकरी करें, व्यवसाय करें या अन्य कोई कार्य करें, कहीं ना कहीं ये दोहरी मस्तिष्क रेखा संकेत करती है कि जातिका अपने जीवन में सफल होगी और अपने दम पर सफल होगी, ये निश्चित है और बहुत बड़ी सफलता आपको हासिल होगी, ये भी दिखाई दे रहा है। वहीं देखिएगा, धीरे धीरे आपकी हथेली में यहाँ पे मंगल की दो लकीरें स्पष्ट रूप से उभरती हुई दिखाई दे रही है। ये और भी भाग, ज्यादा भाग्यशाली आपको बना रही है। ये क्या बता रही है? ये बता रही है कि आने वाले समय में आपको दूसरों का सहयोग बहुत अच्छा मिलने वाला है। एक दूसरे को पावर दे रही है और धीरे धीरे अच्छी अवस्था में आ रही है। जीवन में भगवान की भी बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर रहने वाली है, इसको आप खुद भी अनुभव करेंगी। और ये लव मैरिज के भी साइन होते हैं। जब हृदय रेखा पूरी इस पे आ जाए, ये रेखा हो, तो ज़्यादातर लोगों की जो है लव मैरिज भी होती है। अगर व्यक्ति करना चाहे, अपनी मनपसंद की शादी होती है। दूसरा, ये रेखा इंगित करती है कि आपके पास बहुत अच्छी प्रतिभा है, आप प्रतिभा की धनी हैं, तीव्र बुद्धि की मालकिन है और उस प्रतिभा को, उस तीव्र बुद्धि को इम्प्लीमेंट करने के लिए बहुत जल्द आपको प्लेटफॉर्म मिलने वाला है और इसका लाभ आप कमाने वाली हैं। तीसरा, ये बताता है कि आपके अंदर सोचने और समझने की जो ताकत है भगवान ने बहुत अच्छे रूप में दी है और ऐसा भी व्यक्तित्व तो आगे चलकर निखर के आने वाला है कि आप अपने जीवन काल में एक बार यदि कोई डिसीजन ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। आगे चलकर इसकी वजह से आपका व्यक्तित्व अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली रहेगा। ये स्पष्ट तरीके से यहाँ पे बता रहा है। एक चीज और बता रहा है कि आप अगर हनुमान जी की शरणागत जाती हैं, हनुमंत जी महाराज की, तो आपका जीवन चमत्कारिक ढंग से मोड़ लेगा और पूरी तरह से एक जैसे व्यक्ति के जीवन में एका एक चमत्कार होता है ना, आपके जीवन में होगा। लेकिन तब होगा जब आप हनुमान जी की शरणागति जाएँगे। क्यों? क्योंकि ये स्पष्ट बता रहा है कि आपके जो पंच तत्व हैं, पंच महाभूत जिनसे शरीर बना हुआ है, फाइव एलिमेंट, जो आपके शरीर के अष्टाचक्र हैं, उसमें भी सात मेजर चक्र जो भगवान सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में होते हैं, जो आपके नवद्वार हैं उसमें भी ब्रह्मरंध्र श्रेष्ठ जिसमें ईश्वर का वास होता है, जो आपके पंच महाकोश हैं, जो आपकी पांच ज्ञान इंद्रियाँ हैं, पांच कर्म इंद्रियाँ हैं, इनके अनुसार देखा जाए तो आपकी हथेली स्पष्ट रूप से कह रही है कि आपके जो इष्ट हैं, जो आराध्य देव है, वो हनुमान जी महाराज है। और जितनी ज़्यादा शरणागति जाएँगी, उतनी ज़्यादा जीवन में दिव्यता और भव्यता की आपको प्राप्ति होगी ही होगी, इसमें कोई दो राय नहीं। भविष्य में इनकी कृपा से आप यकीन मानिएगा, जो मैंने अभी तक हथेलियों का विश्लेषण करके देखा है, जो पाया है, उसके अनुसार कह रहा हूँ, अपने घर का सुख आपको मिलेगा ही मिलेगा और आप अपने जीवन काल में सफलता की प्राप्ति करेंगी ही करेंगी और अपने को एक बहुत बड़े मुकाम तक ले जाएँगी, जीवन को बड़े मुकाम तक ले जाएँगे, बड़े स्तर तक ले जाएँगी और बौद्धिक स्तर आपका बहुत अच्छा रहने वाला है। सभी प्रकार के भौतिक सुख आपको प्राप्त होंगे, चाहे आप नौकरी करें, चाहे व्यवसाय करें, चाहे आप कुछ और करें। और एक बात और, आप अपने दम पे अपने जीवन में सफल होंगे, अपने दम पे आप सफलता की प्राप्ति करने वाले हैं, ये स्पष्ट बता रहा है। और इसके साथ हृदय रेखा भी स्पष्ट बता रही है, ये बता रही है कि आप अपने बल पर जीवन काल में सर्वथा सफल होंगे, अपने बदौलत आप जीवन में सब कुछ पाएँगी। हाँ, प्रेमी अत्यंत होंगी आप, और कई बार आपकी प्रेम करने की जो भावना है, शक भी आपके अंदर भर लेगी, ये भी स्थिति को दिखाती हुई नजर आ रही है। एक बात और है, वर्तमान में अगर हम देखें, ये जिस तरह से ये रेखा है आपकी चंद्रमा से स्पष्ट मिल रही है और चंद्रमा पूरी तरह से बैलेंस नहीं है, तो ये बता रही है कि वर्तमान में बहुत ज़्यादा सोचने वाली जातिका बन गई हैं आप। ज़्यादातर हर समय आप कल्पनाओं में डूबी रहती हैं और आपका जो मन है वो भी एकाग्रचित्त नहीं हो पा रहा है, लेकिन बहुत बड़ी सफलता भी आपको हासिल होगी। हाँ, जीवन में कल्पना शक्ति बहुत ज़्यादा रहेगी। अभी तो क्या कहें, चंद्रमा का बहुत ज़्यादा प्रभाव है और ये पूरी तरह से मन जो बुद्धि है वो चंद्रमा से ही प्रभावित है, तो केवल कल्पनाओं में ही जीवित रह रही है, माने कोई आउटपुट निकल के बहुत ज़्यादा नहीं आ रहा है, ये स्पष्ट बता रहा है। दोस्तों, यदि आप भी अपनी हथेली की लकीरों के रहस्य को जानना चाहते हैं कि ये खनखनाती हुई क्या बोलती है, आपके जो ये पर्वत हैं ये क्या बोल रहे हैं आपके बारे में, आप जिस तरफ जा रहे हैं, जो मार्ग आपने पकड़ा है क्या वो सही है, आपके जीवन में परेशानियाँ किस लिए आ रही हैं, आपको क्या करना चाहिए कि आपका जीवन एक समृद्धशाली हो, आप बड़े मुकाम को हासिल करें, तो इसके लिए आप इन चीज़ों को जानना चाहते हैं ज्योतिष के माध्यम से, हस्तरेखा के माध्यम से, तो मुझे व्हाट्सअप करें eight seven double zero six three double one two eight, ये मेरा व्हाट्सअप और कॉलिंग नंबर है। आप मुझे अपने हाथ की साफ सुथरी फोटो खींच करके कलाई से लेके उंगलियों सहित दोनों हथेलियों की अलग अलग फोटोग्राफ खींचकर मुझे व्हाट्सअप कर लीजिएगा। मैं उस व्हाट्सअप नंबर पे आपको डेट दे दूंगा और उस डेट को आपका विश्लेषण करके आपको बता दूंगा। आप अपना नाम भी लिखें, अपनी जो उम्र है वो भी लिखें और आपके जो ज़रूरी सवाल हैं वो भी लिख करके भेज दीजिएगा और उसका जो समाधान निकलेगा वो ऑडियो के माध्यम से और लिख करके आपके व्हाट्सअप नंबर पे पहुंचा दिया जाएगा। अधिक जानकारी के लिए आप कॉल करें या व्हाट्सअप करें eight seven double zero six three double one two eight. चलते हैं पुनः हथेली पे। आपके सवालों को भी हम लेते हैं, उससे पहले थोड़ी एक दो चीज़ें देख लें। यहाँ पे देखते हैं तो आपकी हथेली का जो आकार दिखाई दे रहा है, यहाँ पे देखेंगे तो मिश्रित है, थोड़ा चौकोर है और थोड़ा जो है आयताकार है। चौकोर का मतलब है मेहनती है, मेहनत से घबराती नहीं है। अगर प्लेटफॉर्म सही मिल गया तो कितनी भी मेहनत करनी पड़े, आप एक योद्धा किस्म की जातिका हैं। मेहनत करने में कायरता नहीं दिखती है और कहीं ना कहीं रिसर्च की भावना भी आपके अंदर यहाँ पे दिखाई दे रही है। बृहस्पति से संबंधित कार्य आपको ज़्यादा कामयाबी दिलाएंगे। आप चाहे प्राइवेट नौकरी की ओर जाएं, चाहे अ, सरकारी नौकरी की तरफ जाएं, चाहे अपने व्यापार की तरफ जाएं, ध्यान रखें बृहस्पति से संबंधित कार्य आपको ज़्यादा कामयाबी दिलाएंगे। कौन सा? चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चाहे चिकित्सा का क्षेत्र हो, चाहे मैनेजमेंट का क्षेत्र हो, चाहे वाणिज्य का क्षेत्र हो, चाहे कानून का क्षेत्र हो, इन क्षेत्रों में यदि आप काम करने की सोच रही हैं तो निश्चित तौर पे आपको आगे चलकर कामयाबी ज़्यादा होंगी। व्यापार की तरफ जाएंगे तो आपका शुक्र बहुत अच्छा है, इसका लाभ आपको प्राप्त होगा। शुक्र से संबंधित व्यापार में लाभ होगा। अब आपका पहला सवाल ले लेते हैं। आप लिखते हैं मेरे इष्ट कौन है। मैंने पहले ही इसके बारे में चर्चा कर ली है। आपने लिखा करियर होगा या नहीं। करियर जरूर होगा, लेकिन अभी देखिएगा आप, आपकी करियर और जो धन की रेखा है ये बिल्कुल टूट टूट कर जो है आगे बढ़ती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है और यहाँ पे पूरा जाल बना हुआ स्पष्ट दिख रहा है और केतु भी आपका जो है काफ़ी डिस्टरबेंस स्थिति में है, अड़चन वाली स्थिति में है। इसको कहते हैं, जिसको कहते हैं ना कि थोड़ा नज़र दोष यहाँ पे दिखाई दे रहा है।
गुरु चांडाल योग एक्चुअल में इसको कहते हैं। यहाँ पे क्या होता है कि सबसे पहले करियर और धन की रेखा का प्रभाव व्यक्ति के पास टूटा हुआ पड़ता है। मानी धन और करियर के मामले में स्टेबिलिटी नहीं रहती है, उतार चढ़ाव रहते हैं और असफलता का सामना ज़्यादा व्यक्ति को करना पड़ता है, ठीक है ना। और जब ये यहाँ पे बृहस्पति नीचे की तरफ होता है तो क्या होता है, या तो परिवार को लेके चिंताएँ होती हैं या शादी बहुत देर में होती है, शादी नहीं हो पाती है, अड़चने बहुत ज़्यादा आती हैं, शादी लेट से होती है। दूसरा, जो क्षेत्र मैंने गिनाए उसमें बहुत जल्दी कामयाबी नहीं मिलती है। तीसरा, यहाँ पे इसका प्रभाव पड़ता है तो जीवन में कोई ना कोई चिंता बनी रहती है और थोड़ा संघर्ष रहता है। जब यहाँ पे इसका प्रभाव पड़ता है, जो क्षेत्र में दिखा रहा हूँ, तो ये नेगेटिव ऊर्जा, इसका सबसे पहला प्रभाव आपके मन पे, आपके मस्तिष्क पे पड़ता है। कहीं ना कहीं जीवन थोड़ा सा उलझन में आ जाता है या जीवन में पूरी उलझने आ जाती हैं और आपकी जो निर्णय लेने की ताकत है वो थोड़ी कहीं ना कहीं क्षीण हो जाती है। आप सही से डिसीजन नहीं ले पाते हैं कि वास्तव में क्या करना चाहिए और किस तरफ हमें जाना चाहिए। दूसरा, इसका प्रभाव आपकी रिश्तों पे पड़ता है, खासकर आपका दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, आपका परिवार का रिश्ता और आपका कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में परिस्थितियाँ खड़ी हो जाती हैं और उस चरम सुख का भोग आपको नहीं मिल पाता है। तीसरा, इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पर पड़ता है, चाहे वो शारीरिक हो या मानसिक स्वास्थ्य हो, इसमें ये विकार देने की कोशिश करता है। चौथा, इसका प्रभाव आपके जो है आर्थिक सेहत पे पड़ता है। ये बरकत की कमी कराता है, ये इष्ट कृपा निकाल लेता है और अंदर से खुशियों को निकालता है और आर्थिक तौर पे आपको बहुत ज़्यादा कमज़ोर या दरिद्रता की ओर धकेलने की कोशिश करता है। पांचवा और सबसे बड़ा जो इसका प्रभाव है आपके डेवलपमेंट पे और आपके प्रोग्रेस पे पड़ता है। जो आपका सफलता का स्तर हो जाना चाहिए था उसको ये माइनस की तरफ धकेलता है। मानी जीवन की जो नींव है ये उसकी जड़ों को खोखला करता है। ये जो योग मैंने बताया है, गुरु चांडाल योग, और आपके समृद्ध जीवन को उसमें धड़ाम से गिरा लेता है और जीवन के महत्व को खत्म कर लेता है। अब आपको वास्तव में करना क्या चाहिए जिससे इन चीज़ों से आप उभरें और एक चमत्कारिक ढंग से अपने जीवन को पूरी तरह से पटरी पे लाएँ और एक बड़े मुकाम तक ले जाएं। और कितना समय इसमें लगता है, सबसे पहले ये जानिएगा, देखिएगा आपको क्या करना है। सबसे पहले आप स्नान करती हैं ना, रोज करती हैं। मैं आपको एक वनस्पति स्नान करने की प्रक्रिया दूँगा, बहुत अच्छी प्रक्रिया है, कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना इसमें। हल्के से वनस्पति द्रव्य डाल करके एक छोटी सी प्रक्रिया का पालन करके आपको वनस्पति स्नान करना है। कुछ दिनों का है, जरूर करिएगा। और उसके साथ एक छोटा सा मैं उपाय और दूँगा, वनस्पति स्नान की ही सहयोगी उपाय है, जरूर करेंगे तो आपकी जो है, देखे अगर शादी को लेके या नहीं हुई है, रिश्ते नहीं बन पा रहे हैं, तो बहुत जल्दी आपको इसका लाभ मिलेगा। अगर रिश्तों में कोई कटुता आ गई है तो वो एकदम ठीक हो जाएगी और नेगेटिव ऊर्जा आपके शरीर से निकल जाएगी। दूसरा, मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया आपको दे रहा हूँ, जिससे आपके जो अष्टाचक्र हैं उसमें भी सात मेजर चक्र जो भगवान सूर्य के साथ परस्पर तालमेल में होने चाहिए, वो अष्टाचक्र आपके एक सीध में आ जाएँगे, बहुत शानदार परिणाम आपको मिलेगा। वहीं मैं आपको एक दिव्य योग ध्यान क्रिया भी दूँगा, एक प्रकार का मेडिटेशन है, योगा है, जरूर करिएगा, आपको बहुत बड़ा लाभ होगा। ये तो हुई छोटी-छोटी क्रियाएँ। अब वास्तव में जीवन को पूरी तरह से बदलने के लिए आपको क्या उपाय करना है? अपने इष्ट की शरणागति जानी है और इष्ट की शरणागति अगर आप चले गए, और वो है भगवान हनुमान जी की एक छोटी सी साधना, बहुत सरल, बहुत सुंदर, और जिससे व्यक्ति बहुत बड़े मुकाम को हासिल करता है। मैं ये चीज़ें आपको बहुत बेहतरीन ढंग से, सरलतम ढंग से दे रहा हूँ, करके देखिएगा। आप खुद मुझे लिख के भेजेंगे या कॉल करके भेजेंगे कि मेरे जीवन में वास्तव में बहुत बड़ा जो है एक चमत्कार हुआ है, ये निश्चित। लेकिन ये उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप किस श्रद्धा से कर रहे हैं, विधि के अनुसार कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, तभी, नहीं तो कुछ भी नहीं होगा। लेकिन अगर करेंगे, कैसा भी असाध्य से असाध्य रोग हो, चाहे निकृष्ट से निकृष्ट चीजें हो, सब खत्म हो जाएँगे और आपको एक बड़े मुकाम पे ये ले जाएँगे। और करियर 18 महीने के बाद अगर आप देखेंगे, आपका बहुत अच्छा करियर रहेगा निश्चित तौर पे। आपने लिखा है नौकरी मिलेगी नहीं मिलेगी, यकीन मानिएगा जिस तरह से चीज़ें हैं, उपाय करते हैं तो 18 महीने के बाद आपको मन चाहिए नौकरी मिलने में ये चीज़ें सहायता प्रदान करेंगे। सम्मान मिलेगा या नहीं मिलेगा, देखिएगा यहाँ पे जिस तरह से ये नेगेटिव ऊर्जा है, आपको सम्मान नहीं दिला रही है, यश नहीं दिला रही है, प्रसिद्धि नहीं दिला रही है, हर कार्यों में, हर चीज़ों में, हर आयाम में ये बाधाएँ पहुँचा रही है। लेकिन इनके ख़त्म होते ही आपके रिश्तों में प्रगाढ़ता आएगी, परिवार का शानदार सम्मान मिलेगा, बाहर भी बहुत अच्छा सम्मान मिलेगा और यश की प्राप्ति होगी। आप लिखते हैं स्वास्थ्य कैसा रहेगा, अभी की मैं बात करूँ, चाहे मानसिक हो चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो आपका, वो इतना बेहतर नहीं है जितना बेहतर होना चाहिए, लेकिन आगे चलकर देखा जाए तो स्वास्थ्य आपका बहुत अच्छा रहेगा। जय यहाँ पे अगर देखें, अभी मंगल का प्रभाव पड़ रहा है, हो सकता है कि ब्लड प्रेशर की समस्या हो या आने वाली हो, हो सकता है शारीरिक कमजोरी महसूस होती हो या कंपन की समस्या होती है या जोड़ों में दर्द होता हो या क्षणभंगुर वाला गुस्सा आता हो या चिड़चिड़ा स्वभाव हो जाता हो। लेकिन एक दिव्य सूर्य क्रिया, दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं, इसमें इसका उपाय छुपा हुआ जरूर करें। ईश्वर कृपा कैसी होगी, मैंने पहले ही बताया है इन दो लाइनों को देख करके कि आप स्वयं अनुभव करेंगे कि भगवान की बहुत बड़ी कृपा आपके ऊपर है, बनी हुई है। आपने लिखा है जीवन साथी कैसा होगा, इसका मतलब आपकी शादी नहीं हुई है। यहाँ पे अगर हम देखें, दोनों ये बहुत सुंदर स्थिति में है, धीरे धीरे पुष्ट हो रहे हैं। इसका मतलब है आपका जीवन साथी बहुत अच्छा होगा और बहुत केयरिंग वाला होगा, केयर करने वाला, सम्मान करने वाला होगा। बच्चे सम्मान करेंगे या नहीं, देखिएगा आपका शुक्र बहुत अच्छा है, साथ में बृहस्पति भी अच्छे भाव में बैठा हुआ है, दोनों गुरु बहुत अच्छे हैं, तो इसका मतलब है निश्चित तौर पे जो है सम्मान करेंगे। मैं अपने इष्ट को प्राप्त कर पाऊंगी, ये तो आपके भक्ति के ऊपर और आपके समर्पण के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन ये जरूर कहूँगा कि अपने इष्ट की कृपा आपको प्राप्त होगी ही होगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो ये रहे आपके सवाल और कुछ मेरे जवाब। अब चलते हैं कुछ अन्य चीज़ों पे। यहाँ पे अगर देखते हैं तो ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई दिखाई दे रही है और इस उंगली की तरफ देखिएगा, जब ये बहुत ज़्यादा झुक जाती है ना, तो बृहस्पति के जो शानदार गुण है ना, इनमें कमी करती है और जो इष्ट कृपा होनी चाहिए ना, वो नहीं हो पाती है। व्यक्ति पाठ पूजा तो करता है, लेकिन ईश्वर की कृपा उसके ऊपर ना के बराबर होती है और अंदर की खुशियों को ये निकाल लेता है। व्यक्ति तरक्की करके, कहते हैं ना, एक प्लेनेट से दूसरे ऑर्बिट में नहीं पहुंच पाता है, तो उसको चाहिए तो आपको कहीं ना कहीं चीज़ों का जो मैं उपाय दूंगा उनका अनुसरण करना चाहिए। यहाँ पे देखेंगे तो ये कहीं ना कहीं इस तरफ ट्रिड हो रही है, ये अच्छा है, आगे जाके लाभ देगा। यहाँ पे देखेंगे तो ये इस तरह से झुक रही है इसकी तरफ, यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा आपके अंदर ज़्यादा रहेगी। दोनों उंगलियां लगभग बराबर हैं।
तो धन और यश की भूख है, पैसा और सम्मान जीवन के लिए बहुत जरूरी हो गया है और जीवन का मात्र लक्ष्य भी यही दिखाई दे रहा है। यहाँ पे देखेंगे इस तरह से धन कमाने की ललक बहुत ज़्यादा रहने वाली है, आगे चलकर इसका लाभ होगा, लेकिन अभी देखें इसके पहले पौरवे तक नहीं पहुँच रहे हैं। तो धन के प्रबंधन में, कागजों के रखरखाव में, अकाउंटेबिलिटी में, फाइलिंग में और कम्युनिकेशन स्किल्स में थोड़ा कमी दिखाई दे रही है। नेचुरल तरीके से इस कमी को पूरा करने के लिए आप थोड़ा सा यहाँ तक नाखून बढ़ाएं इसके पहले पौरवे तक, तो इसका लाभ आपको बहुत अच्छा होगा। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी दिखाई दे रहा है। यहाँ पे ये कोवड़ दिख रही है, देखिएगा ऐसा व्यक्ति बहुत बुद्धिमान होता है, आत्मज्ञानी होता है, दूसरों को भांपने की ताकत रहती है, उनके अंदर की चीज़ों को व्यक्ति भांप लेता है, बहुत इंटेलिजेंट और शार्प माइंडेड रहता है। लेकिन जब यहाँ पे नेगेटिव ऊर्जा हावी हो और ये ऐसा हो तो शुक्र का थोड़ा प्रभाव इसमें अलग पड़ता है। और ख़ास करके अगर आप बयालीसवें वर्ष तक नहीं पहुँचे हैं तो बयालीसवें वर्ष से ये पहले क्या करता है कि जीवन काल में कहीं ना कहीं संघर्ष को देने की कोशिश करता है और व्यक्ति जल्दबाजी में भावनाओं के वशीभूत होकर और उतावलेपन में काम करे तो धन हानि बहुत बड़ी ये दिखाता है। ऐसे लोगों को बयालीसवें वर्ष से पहले व्यवसाय बड़ा सोच समझ कर करना चाहिए और व्यवसाय बहुत जरूरी हो तो पार्टनरशिप में जीवन में कभी नहीं करना चाहिए, ये व्यवसाय में नुकसान को दिखाता है। एक बात और है, खूब मेहनत के बाद ही ऐसे लोगों के पास धन आता है और खासकर जीवन में धन कमाने की स्थिति लेट बनती है। यहाँ पे देखेंगे तो इकतालीसवें वर्ष से चीज़ें थोड़ा-थोड़ा ठीक होनी शुरू हो रही हैं और छप्पन वर्ष की आयु के बाद बुढ़ापे में दोबारा बहुत अच्छा समय इनका लौट कर आ रहा है। लेकिन जैसे जैसे इनकी उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे पेट का दर्द है, घुटने का दर्द है, कमर की प्रॉब्लम है, इसकी संभावना रहेगी। साटिका की प्रॉब्लम जिसको कहते हैं, तो योगा है, प्राणायाम है, जरूर करें, आपको लाभ होगा। यहाँ पे हम देखेंगे तो इस इसकी और इसकी दोनों की हमने बात कर ली है। यहाँ पे जीवन रेखा आपकी इस प्रकार से आती हुई यहाँ दिखाई दे रही है, यहाँ पे यूँ। तो ये यही बता रहा है क्योंकि ये है तो ये कितनी भी खराब हो इसका दुष्प्रभाव जीवन पर नहीं पड़ेगा। तो ये जरूर है जन्म स्थान से दूर ज़्यादा उन्नति है, जन्म स्थान में रहकर बहुत बड़ी उन्नति नहीं दिखाई दे रही है।
यहाँ पे अगर हम देखें शुक्र का भाग, ये पीछे की तरफ झुका हुआ है, घूमने फिरने के बहुत ज़्यादा शौकीन रहेंगे, इसका लाभ होगा। देखिएगा कला है, सौंदर्य है और सुंदरता है, इन सब चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन जीने के लिए हथेली में इसका पुष्ट होना, उभरा हुआ होना, सुंदर होना जरूरी है। आप देखेंगे तो आपकी हथेली में ये सुंदर रूप में उभरा हुआ है, तेजोमय अवस्था में है। आपको ये भी ये बहुत धीरे धीरे तेजस्वी बना रहा है। चेहरा भी बहुत सुंदर रहेगा आपका, और जो सुंदरता है, जो आकर्षण है, हमेशा आपके अंदर विद्यमान रहेगा और हर परिस्थिति को झेलने की ये ताकत भी देता हुआ दिखाई दे रहा है। आगे चलकर ग्लैमर बहुत अच्छा रहेगा। चकाचौंध की स्थिति भी यहाँ पे दिखाई दे रही है चालीस पार करने के बाद, और कहीं ना कहीं जो है बहुत बड़ी प्रसिद्धि भी ये देता हुआ दिख रहा है, ठीक है ना। मंगल थोड़ा सा जो है वीक है, इसके बारे में मैंने बता दिया, लेकिन ये ठीक है, पराक्रम को बहुत अच्छा रहेगा और एनर्जेटिक स्वभाव बनाए रखेगा। बृहस्पति अच्छी स्थिति में है, इसका लाभ जरूर होगा आपको, लेकिन अभी नेगेटिव ऊर्जा द्वारा घेरा गया है तो थोड़ा सा नेगेटिव ऊर्जा को ठीक करें। शनि की स्थिति देखें, चाहे नौकरी का मामला हो, चाहे करियर के किसी भाग का मामला हो, चाहे भाग्य का मामला हो, थोड़ा सा ये जो है अड़चने इसमें डाल रहा है, तो नेगेटिव ऊर्जा को ठीक करें। सूर्य की स्थिति देखें तो समस्याओं को देता हुआ दिखाई दे रहा है, दिव्य सूर्य क्रिया करें। बुध बहुत अच्छा है, चेहरा को भी बहुत अच्छा रहेगा और आगे चलकर वाणी की ताकत देगा, बहुत अट्रैक्ट करने वाले, और इसका बड़ा लाभ आपको होगा। चंद्रमा अनबैलेंस है, कभी-कभी मन को गड़बड़ रखता है, कभी-कभी मानसिक परेशानी देता है, कभी-कभी भावुकता ज़्यादा दे देता है, कभी-कभी इमोशनली परेशान कर लेता है और कभी-कभी मन अच्छा नहीं रहता है, मन भटकता है, व्याकुल हो जाता है, उचाट हो जाता है, काम यहाँ कर रहे हैं मन कहीं और रहता है, ठीक है ना। और इसका असर आपके डाइजेस्टिव सिस्टम पर पड़ सकता है, पेट की तकलीफें हो सकती हैं, तो थोड़ा सा सतर्क रहें और थोड़ा पानी का सेवन अच्छा करें तो आपको लाभ होगा। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है और जो उपाय हैं वो विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूँ। आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।